C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का ग्यारहवां सबक।
सबक नंबर ग्यारह, Eidgaah. मुसन्निफ प्रेमचंद। सफ़ा नंबर उनसठ।
रमज़ान के पूरे तीस रोज़ों के बाद ईद आई। कितनी सुहानी और रंगीन सुबह है। दरख्तों पर कुछ अजीब हरियाली है। खेतों में कुछ अजीब रौनक है। आसमान पर कुछ रंगीनी है। आज सूरज देखो कितना प्यारा है, कितना ठंडा है। गोया दुनिया को ईद की मुबारकबाद दे रहा हो। गाँव में कितनी चहल पहल है। Eidgaah जाने की धूम है। किसी के कुर्ते में बटन नहीं है तो वो पड़ोस के घर से सुई तागा लेने जा रहा है। किसी के जूते सख्त हो गए हैं, वो उन्हें तेल और पानी से नर्म कर रहा है। कोई जल्दी से बैलों को सानी पानी दे रहा है। Eidgaah से लौटते लौटते दोपहर हो जाएगी। लड़के सबसे ज़्यादा खुश हैं। किसी ने एक रोजा रखा, वो भी दोपहर तक। किसी ने वो भी नहीं। लेकिन Eidgaah जाने की खुशी उन्हीं का हिस्सा है। रोज़े बड़े बूढ़ों के लिए होंगे, बच्चों के लिए तो ईद है। सिवैयों के लिए घर में दूध, शक्कर और मेवे हैं कि नहीं, उनकी बला से। उनकी अपनी जेबों में तो कारून का खजाना रखा हुआ है। बार बार जेब से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं, दोस्तों को दिखाते हैं और खुश होकर रख लेते हैं। इन्हीं दो चार पैसों में दुनिया की सारी नेमतें लाएँगे। खिलौने, मिठाइयाँ और बिगुल और खुदा जाने क्या क्या। और सबसे ज़्यादा खुश है हामिद। वो चार साल का गरीब सूरत बच्चा है, जिसका बाप पिछले साल हैजे की नज़र हो गया और माँ न जाने क्यों जर्द होते होते एक दिन मर गई। अब हामिद अपनी बूढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है और इतना ही खुश है। उसके अब्बा जान रुपए कमाने गए हैं। बहुत सी थैलियाँ लेकर आएँगे। अम्मी जान अल्लाह मियाँ के घर उसके लिए बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें लेने गई हैं। इसीलिए हामिद खुश है। उम्मीद तो बहुत बड़ी चीज़ है। हामिद के पाँव में जूते नहीं हैं। सर पर एक पुरानी धुरानी टोपी है, जिसका गोटा सियाह हो गया है। फिर भी वो खुश है। जब उसके अब्बा जान थैलियाँ और अम्मी जान नेमतें लेकर आएँगी, तब वो दिल के अरमान निकालेगा। बदनसीब अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही है। आज ईद का दिन है।
और उसके घर में दाना नहीं है। किसने बुलाया था इस निगोड़ी ईद को? इस घर में इसका काम नहीं। लेकिन हामिद, उसे किसी के मरने जीने से क्या मतलब? उसके अंदर रोशनी है, बाहर उम्मीद।
सफ़ा नंबर साठ।
हामिद अंदर जाकर दादी से कहता है,
तुम डरना नहीं अम्मा, मैं गाँव वालों का साथ ना छोड़ूँगा। मैं सबसे पहले आऊँगा, बिल्कुल ना डरना।
लेकिन अमीना का दिल नहीं मानता। गाँव के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं। हामिद क्या अकेला ही जाएगा? इस भीड़ भाड़ में कहीं खो जाए तो क्या हो? नहीं, अमीना उसे तन्हा ना जाने देगी। नन्ही सी जान पाँव में छाले ना पड़ जाएँ। मगर वो चली जाए तो यहाँ सिवैयां कौन पकाएगा? भूखा प्यासा दोपहर को लौटेगा, क्या उस वक्त सिवैयां पकाने बैठेगी? रोना तो यह है कि अमीना के पास पैसे भी नहीं। उसने फहीमन के कपड़े सिए थे, आठ पैसे मिले थे। इस अठन्नी को ईमान की तरह बचाती चली आई थी इस ईद के लिए। लेकिन कल ग्वालन सर पर सवार हो गई तो क्या करती? हामिद के लिए कुछ नहीं है तो दो पैसे का दूध तो चाहिए ही। अब तो कुल दो आने बच रहे हैं, तीन पैसे हामिद की जेब में और पाँच पैसे अमीना के बटुए में। यही तो बिसात है और ईद का त्योहार। अल्लाह ही बेड़ा पार लगाए। गांवों से मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था। कभी सबके सब दौड़कर आगे निकल जाते, फिर किसी दरख्त के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते। शहर का इलाका शुरू हो गया। सड़क के दोनों तरफ अमीरों के बाग हैं। बड़ी बड़ी इमारतें आने लगीं। ये अदालत है, ये कॉलेज है, ये क्लब घर है। आगे चले हलवाइयों की दुकानें शुरू हुईं। आज खूब सजी हुई थीं। ये पुलिस लाइन है, यहाँ पुलिस वाले परेड करते हैं। राइट, लिप, फाम, फू। रात को बेचारे घूम घूम कर पहरा देते हैं, नहीं तो चोरियाँ हो जाएँ।
सफ़ा नंबर इकसठ।
अब बस्ती घनी होने लगी। Eidgaah जाने वालों की टोलियाँ नजर आने लगी। एक से एक जर्क बर्क पोशाक पहने हुए, कोई तांगे पर सवार, कोई मोटर पर। सभी इत्र में बसे, सभी के दिलों में उमंग। गाँव वालों का यह छोटा सा गिरोह अपने आप में मगन, चारों तरफ से बेखबर, इत्मीनान से चला जा रहा था। अचानक Eidgaah नजर आई। ऊपर इमली के दरख्तों का साया है, नीचे खुला हुआ पुख्ता फर्श है जिस पर जाजम बिछी हुई है।
और नमाजियों की कतारें एक के पीछे पीछे दूसरी न जाने कहाँ तक चली गई हैं। पुख्ता फर्श के नीचे तक जहाँ जाजिम भी नहीं, कई कतारें खड़ी हैं। जो आते हैं, पीछे खड़े हो जाते हैं। आगे अब जगह नहीं है। यहाँ कोई रुतबा, कोई ओहदा नहीं देखा जाता। इस्लाम की निगाह में सब बराबर हैं। देहातियों ने भी वज़ू किया और जमात में शामिल हो गए। कितनी बाकायदा मुनज़्ज़म जमात है। लाखों आदमी एक साथ झुकते हैं और एक साथ बैठ जाते हैं और ये अमल बार बार होता है। ऐसा मालूम हो रहा था गोया बिजली की लाखों बत्तियाँ एक साथ रोशन हो जाएँ और एक साथ बुझ जाएँ और यही सिलसिला चलता रहा। कोई ऐसी कशिश है जिसने सबको एक लड़ी में पिरो दिया है। नमाज़ खत्म हो गई है, लोग एक दूसरे से गले मिल रहे हैं। फिर मिठाई और खिलौनों की दुकानों पर धावा होता है। हमारे देहातियों का ये गिरोह इस मामले में बच्चों से कम पुरजोश नहीं है। आइए आइए भाइयों, ये देखो हिंडोला है, एक पैसा देकर चढ़ जाओ। कभी आसमान पर चढ़ जाते मालूम होगे, कभी ज़मीन पर गिरते। एक पैसा देकर बैठ जाओ और पच्चीस चक्करों का मज़ा लो। महमूद और मोहसिन, नूर और समी उन घोड़ों और ऊंटों पर बैठे हैं। हामिद दूर खड़ा है। तीन ही पैसे तो उसके पास हैं। जरा सा चक्कर खाने के लिए अपने खजाने का एक तिहाई नहीं दे सकता। सब उतरते हैं। आप खिलौने लेंगे। उधर दुकानों की कतारें लगी हुई हैं। तरह तरह के खिलौने हैं। सिपाही, गुजरिया, राजा और वकील, धोबन, भिश्ती और साधु। वाह, कितने खूबसूरत खिलौने हैं। और बोला ही चाहते हैं। महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी, कंधे पर बंदूक। मालूम होता है अभी कवायद के लिए चला आ रहा है। मोहसिन को भिश्ती पसंद आया। कमर झुकी हुई है, उस पर मशक रखे हुए है।
सफ़ा नंबर बासठ।
मशक का मुँह एक हाथ से पकड़े हुए है। कितना खुश है, शायद गीत गा रहा है। मशक से पानी उंडेला ही चाहता है। नूरे को वकील से प्रेम है। कैसी जहानत है उसके मुँह पर। काला चोगा पहने, नीचे सफ़ेद अचकन की जेब में सुनहरी जंजीर, एक हाथ में कानून की किताब लिए हुए है। मालूम होता है कि अभी किसी अदालत से जिरह या बहस करके चले आ रहे हैं। ये सब दो दो पैसे के हैं।
मगर हामिद, दो पैसे का एक खिलौना ले ले तो फिर और क्या लेगा?
नहीं, खिलौने फिजूल से हैं। कहीं हाथ से छूट पड़े तो चूर चूर हो जाएँ। जरा सा पानी पड़ जाए तो सारा रंग धुल जाए। इन खिलौनों को लेकर वो क्या करेगा? किस मसरफ के हैं?
मोहसिन कहता है,
मेरा भिश्ती रोज पानी देने जाएगा सुबह शाम।
समी कहता है,
और मेरी धोबन रोज कपड़े धोएगी।
हामिद खिलौनों की बुराई करता है,
मिट्टी के तो हैं, गिरे तो चकनाचूर हो जाएँ।
लेकिन हर चीज़ को ललचाई हुई नज़रों से देख रहा है और चाहता है कि जरा देर के लिए उन्हें हाथ में लेकर देखे। उसके हाथ बेसाख्ता बढ़ते हैं, लेकिन लड़के इतने फैयाज नहीं होते, खासकर जब नया खून हो। हामिद ललचाता रह जाता है। खिलौनों के बाद अब मिठाई का नंबर आया। किसी ने रेवड़ियाँ ली हैं, किसी ने गुलाब जामुन, किसी ने सोहन हलवा। मज़े से खा रहे हैं। हामिद उनकी बिरादरी से खारिज है। कम वक्त की जेब में तीन पैसे तो हैं, क्यों नहीं कुछ लेकर खाता? लालची नज़रों से सबकी तरफ़ देखता है।
सफ़ा नंबर तिरसठ।
हामिद, ये रेवड़ी ले जा, कितनी खुशबूदार हैं।
हामिद को शुबा हुआ कि यह महज शरारत है। मोहसिन इतना फैयाज तबा नहीं है, लेकिन ये जानकर फिर भी उसके पास गया। मोहसिन दोने से एक रेवड़ी निकालकर हामिद की तरफ़ बढ़ाता है। हामिद हाथ फैलाता है, मोहसिन रेवड़ी अपने मुँह में रख लेता है। महमूद, नूरे, समी खूब तालियाँ बजा बजा कर हँसते हैं।
<laughs>
हामिद खिसियाना हो जाता है। मोहसिन,
अच्छा अब ज़रूर देंगे। हामिद, अल्लाह कसम, ले जा।
हामिद,
रखे रहो, क्या मेरे पास पैसे नहीं है?
समी,
तीन ही पैसे तो हैं, क्या क्या लोगे?
महमूद,
हमसे गुलाब जामुन ले जाओ हामिद, मोहसिन शरीर है।
हामिद,
मिठाई कौन बड़ी नेमत है, किताब में उसकी बुराइयाँ लिखी हैं।
मोहसिन,
लेकिन जी में कह रहे होगे कि कुछ मिल जाए तो खा लें, अपने पैसे क्यों नहीं निकालते?
महमूद।
अरे मैं इसकी होशियारी समझता हूँ। जब हमारे सारे पैसे खर्च हो जाएँगे तब ये मिठाई लेगा और हमें चिढ़ा चिढ़ा कर खाएगा।
हलवाइयों की दुकानों के आगे कुछ दुकानें लोहे की चीज़ों की थीं। लड़कों के लिए यहाँ दिलचस्पी का कोई सामान नहीं था। हामिद लोहे की दुकान पर रुक जाता है। दस्त पनाह रखे हुए थे। वो दस्त पनाह खरीदेगा। दादी के पास दस्त पनाह नहीं है। तवे से रोटियाँ उतारती हैं तो हाथ जल जाता है। अगर वो दादी को दस्त पनाह लेकर दे दे तो वो कितनी खुश होंगी। फिर उनकी उंगलियाँ कभी ना जलेंगी। घर में एक काम की चीज़ आ जाएगी। खिलौनों से क्या फ़ायदा? मुफ़्त में पैसे खराब होते हैं। जरा ही देर की तो खुशी होती है। फिर तो उन्हें कोई आँख उठाकर भी नहीं देखता। वो घर पहुँचते पहुँचते टूट फूट कर बराबर हो जाते हैं। या छोटे बच्चे जो Eidgaah नहीं जा सकते हैं, जिद करके ले लेंगे और तोड़ डालेंगे। दस्तपनाह कितने फ़ायदे की चीज़ है। रोटियाँ तवे से उतारो, चूल्हे से आग निकाल कर दे दो। दादी को कहाँ फुर्सत है बाज़ार जाएँ और इतने पैसे कहाँ मिलते हैं? रोज हाथ जला लेती हैं।
सफ़ा नंबर चौंसठ।
हामिद के साथी आगे बढ़ गए हैं। कितने खुदगर्ज और लालची हैं। सबने इतनी मिठाइयाँ लीं, किसी ने मुझे एक भी ना दी।
इस पर कहते हैं कि मेरे साथ खेलो, मेरी तख्ती धुलाओ। अब अगर मियाँ मोहसिन ने किसी काम को कहा तो खबर लूँगा। खाएँ मिठाई? आप मुँह सड़ेगा, फोड़े फुंसियाँ निकलेंगी, आप ही चटोरी ज़ुबान हो जाएगी। तब पैसे घर से चुराएँगे और मार खाएँगे। किताब में झूठी बातें थोड़ी लिखी हैं। मेरी जबान क्यों खराब होगी?
उसने फिर सोचा।
दादी दस पनाह देखते ही दौड़कर मेरे हाथ से ले लेंगी और कहेंगी कि मेरा बच्चा अम्मा के लिए दस्त पनाह लाया है। हज़ारों दुआएँ देंगी। इन लोगों के खिलौनों पर उन्हें कौन दुआएँ देगा? बुज़ुर्गों की दुआएँ सीधी खुदा की बारगाह में पहुँचती हैं और फौरन कबूल होती हैं।
दुकानदार ने उसकी तरफ़ देखा और साथ कोई आदमी ना देखकर बोला, तुम्हारे काम का नहीं है जी।
बिकाऊ है कि नहीं?
अरे, बिकाऊ क्यों नहीं है और यहाँ क्यों लाद कर लाए हैं?
तो बताते क्यों नहीं? क्या पैसे का दोगे?
छह पैसे लेंगे।
ठीक ठीक बताओ।
ठीक पाँच पैसे लेंगे, लेना हो तो लो।
सफ़ा नंबर पैंसठ।
हामिद का दिल बैठ गया। हामिद ने कलेजा मज़बूत करके कहा,
तीन पैसे लोगे?
ये कहता हुआ आगे बढ़ गया कि दुकानदार की घुड़कियाँ ना सुने, मगर दुकानदार ने घुड़कियाँ ना दी, बुलाकर दस्त पनाह दे दिया और पैसे ले लिए। हामिद ने दस्त पनाह कंधे पर रख लिया, गोया बंदूक है और शान से अकड़ता हुआ अपने दोस्तों के पास आया। मोहसिन ने हँसते हुए कहा,
<laughs> ये दस्तपना लाया है अहमक, इसका क्या करेगा?
हामिद ने दस्त पनाह ज़मीन पर पटक कर कहा।
जरा अपना भिश्ती ज़मीन पर गिरा कर देखो, सारी मिलियाँ चूर चूर हो जाएँगी बच्चे की।
महमूद ने कहा,
<laughs> तो ये दस्तपना कोई खिलौना है?
हामिद बोला।
खिलौना क्यों नहीं है? अभी कंधे पर रखा बंदूक हो गया, हाथ में ले लिया तो फकीर का चिमटा हो गया। चाहूँ तो इससे तुम्हारी नाक पकड़ लूँ, चाहूँ तो इससे छुरे का काम भी ले सकता हूँ। एक चिमटा जमा दूँ तो तुम्हारे सारे खिलौनों की जान निकल जाए। तुम्हारे खिलौने चाहे कितना ही ज़ोर लगाएँ, इसका बाल बाका नहीं कर सकते। मेरा बहादुर शेर है ये दस्तपना।
समी मुतासिर होकर बोला।
हम्म, मेरी खंजरी से बदलोगे? दो आने की है।
हामिद ने खंजरी की तरफ़ हिकारत से देखकर कहा,
हम्म, मेरा दसपना चाहे तो तुम्हारी खंजरी का पेट फाड़ डाले। बस एक चमड़े की झल्ली लगा दी, ढब ढब बोलने लगी। हम्म, जरा सा पानी लगे तो खत्म हो जाए। मेरा दस्तपना आग में, पानी में, आंधी में, तूफ़ान में बराबर डटा खड़ा रहेगा।
अब दो फरीक हो गए, महमूद, मोहसिन और नूरे एक तरफ़, हामिद यक्का तन्हा, दूसरी तरफ़ समी गैर जानिबदार है, जिसकी फतेह देखेगा उसकी तरफ़ हो जाएगा। लेकिन मोहसिन, महमूद और नूरे दो दो साल बड़े होने पर भी हामिद के हमलों से परेशान हो रहे थे। उसके पास इंसाफ की कुव्वत थी। एक तरफ़ मिट्टी है, दूसरी तरफ़ लोहा, जो इस वक्त अपने आप को फौलाद कह रहा है।
सफ़ा नंबर छियासठ।
मोहसिन ने एड़ी चोटी का ज़ोर लगाकर कहा।
अच्छा, पानी तो नहीं भर सकता।
हामिद ने दस्त पनाह को सीधा करके कहा।
ये भिश्ती को एक डांट बताएगा तो वो दौड़ता हुआ पानी लेकर आएगा और उसके दरवाजे पर छिड़कने लगेगा।
मोहसिन का नातका बंद हो गया। महमूद ने कुमक पहुंचाई।
बच्चा गिरफ़्तार हो जाए तो अदालत में बंधे बंधे फिरेंगे, तब तो वकील साहब के पैरों पड़ेंगे।
हामिद इस वार का जवाब न दे सका। उसने पूछा,
हम्म, उसे पकड़ने कौन आएगा?
नूरे ने कहा।
ये सिपाही बंदूक वाला।
हामिद ने मुँह चिढ़ाकर कहा।
हम्म, ये बेचारे इस रुस्तम हिंद को पकड़ेंगे। अच्छा लाओ भी, जरा मुकाबला हो जाए। अच्छा लाओ, अभी जरा मुकाबला हो जाए। इसकी सूरत देखते ही बच्चा की माँ मर जाएगी। पकड़ेंगे क्या बेचारे?
मोहसिन ने ताज़ा दम होकर वार किया।
तुम्हारे दस पना का मुँह रोज आग में जलेगा।
हामिद के पास जवाब तैयार था।
आग में बहादुर कूदते हैं जनाब। तुम्हारे ये वकील साहब और सिपाही और भिश्ती डरपोक हैं, सब घर में घुस जाएँगे। आग में कूदना वो काम है जो रुस्तम ही कर सकता है।
महमूद ने एक बार फिर ज़ोर लगाया।
तुम्हारा दस्त पना बावर्ची खाने में ज़मीन पर पड़ा रहेगा और वकील साहब कुर्सी पर बैठेंगे।
हामिद से जवाब ना पड़ा तो उसने धांधली शुरू की।
मेरा दस पना बावर्ची खाने में ज़मीन पर नहीं पड़ा रहेगा। वकील साहब कुर्सी पर बैठेंगे तो जाकर उन्हें ज़मीन पर पटक देगा और सारा कानून उनके पेट में डाल देगा।
उसके जवाब में बिल्कुल जान ना थी, बिल्कुल बेतुकी सी बात, लेकिन कानून पेट में डालने वाली बात छा गई। ऐसी छा गई कि तीनों सूरमा मुँह तकते रह गए। हामिद ने मैदान जीत लिया। उसका दस्त पनाह रुस्तम हिंद है, इसमें किसी को भी चूं चरा की गुंजाइश नहीं। मोहसिन ने कहा।
अच्छा जरा अपना चिमटा दो, हम भी देखें। तुम चाहो तो हमारा भिश्ती लेकर देखो।
महमूद और नूरे ने भी अपने अपने खिलौने पेश किए। हामिद को कोई एतराज नहीं। दस्त पनाह बारी बारी महमूद, मोहसिन और समी के हाथ में गया और उनके खिलौने बारी बारी से हामिद के हाथ में आए। हामिद ने हारने वाले के आँसू पोछे,
हम्म, मैं तुम्हें चिढ़ा रहा था। सच, ये चिमटा खिलौनों की क्या बराबरी करेगा।
लेकिन मोहसिन की पार्टी पर इस दिलासे का कोई असर ना हुआ। चिमटे का सिक्का खूब बैठ गया। मोहसिन ने कहा।
लेकिन इन खिलौनों के लिए कोई हमें दुआ तो ना देगा।
महमूद बोला।
<laughs> दुआ के लिए फिरते हो, उल्टे मार ना पड़े। अम्मा ज़रूर कहेंगी कि मेले में यही मिट्टी के खिलौने मिले।
हामिद की ये बात माननी पड़ी कि खिलौनों को देखकर किसी की माँ इतनी खुश न होगी जितनी हामिद की दादी चिमटे को देखकर खुश होंगी। रास्ते में महमूद को भूख लगी। उसके बाप ने केले खाने को दिए। महमूद ने सिर्फ़ हामिद को साझी बनाया। इसके दूसरे यार मुँह तकते रह गए। ये उसी चिमटे की करामत थी।
सफ़ा नंबर सड़सठ।
ग्यारह बजे सारे गाँव में चहल पहल हो गई। मेले वाले आ गए। मोहसिन की छोटी बहन ने दौड़कर भिश्ती को उसके हाथ से ले लिया और मारे खुशी के जो उछली तो मियाँ भिश्ती नीचे आ रहे। इस पर भाई बहन में मारपीट हुई। दोनों खूब खूब रोए। उनकी अम्मा जान यह कोहराम सुनकर और बिगड़ी। दोनों को ऊपर से दो दो चांटे रसीद किए। मियाँ नूरे के वकील साहब का हश्र इससे भी बदतर हुआ। वकील ज़मीन या ताक पर तो बैठ नहीं सकता। उसकी पोजीशन का तो ख्याल रखना ही पड़ेगा। दीवार में दो खूंटियाँ गाड़ी गईं। उस पर चीड़ का पुराना पटरा रखा गया। पटरे पर कागज़ का कालीन बिछाया गया। वकील साहब तख्त पर जलवा अफरोज हुए। नूरे पंखा लेकर झलने लगा। मालूम नहीं पंखे की हवा से या पंखे की चोट से वकील साहब नीचे आ रहे। फिर बड़े ज़ोर से मातम हुआ और वकील साहब की लाश घोड़े पर फेंक दी गई। अब रहे मियाँ महमूद के सिपाही। उसे चटपट गाँव का पहरा देने का चार्ज मिल गया। लेकिन पुलिस का सिपाही मामूली शख्स तो नहीं, जो अपने पैरों चले। एक टोकरी आई, उसमें लाल रंग के फटे पुराने कपड़े बिछाकर पालकी बनाई गई। उसमें सिपाही साहब आराम से लेटे। महमूद ने टोकरी उठाई और दरवाजे का चक्कर लगाने लगे। उनके दोनों छोटे भाई पुकारते चलते हैं।
छोने वाले जागते रहो, छोने वाले जागते रहो।
मगर रात तो अंधेरी होनी चाहिए।
सफ़ा नंबर अड़सठ।
महमूद को ठोकर लग जाती है। टोकरी उसके हाथ से छूटकर गिर पड़ती है और मियाँ सिपाही बंदूक लिए ज़मीन पर आ जाते हैं और उनकी एक टांग बेकार हो जाती है। अब मियाँ हामिद का किस्सा सुनिए। अमीना उसकी आवाज़ सुनते ही दौड़ी और उसे गोद में उठाकर प्यार करने लगी। दफतन उसके हाथ में चिमटा देखकर वो चौंक पड़ी।
अरे हामिद, आ गया मेरे बच्चे, आजा।
मेरा लाल। अरे ये दस्तपना कहाँ मिला बेटा?
मैंने मोल लिया है।
कितने पैसे में?
तीन पैसे में।
अमीना ने छाती पीट ली। ये कैसा बेसमझ लड़का है कि दोपहर हो गई, ना कुछ खाया ना पिया। लाया क्या? बस दस्तपना।
अरे सारे मेले में तुझे और चीज ना मिली जो ये लोहे का चिमटा उठा लाया।
हामिद ने खतावार अंदाज में कहा।
तुम्हारी उंगलियाँ तवे से जल जाती थी, इसलिए मैंने ये ले लिया।
बुढ़िया का गुस्सा फौरन शफकत में बदल गया।
हाँ,
और शफकत भी वो नहीं जो बयान की जा सकती है और अपनी सारी तासीर लफ्जों में मुंतशिर कर देती है। ये नाकाबिले इजहार शफकत थी, दर्द और इल्तिजा में डूबी हुई। उफ, कितनी नफ्स कुशी है, कितनी जान सूजी है।
चिमटा? हाय मेरे बच्चे, इसने कितना सहा होगा, कितना जब्त किया होगा। मेरे लाल, मेरा बच्चा, जब दूसरे लड़के खिलौने ले रहे होंगे, मिठाइयाँ खा रहे होंगे, उसका दिल कितना ललचाया होगा। इतना जब्त उससे हुआ क्यों कर? वहां भी अपनी बूढ़ी दादी की याद उसे रही। हाय मेरा बच्चा, मेरा लाल, कुर्बान जाऊं तेरे।
अमीना का दिल खुशी से भर गया और तब एक बड़ी दिलचस्प बात हुई, हामिद के चिमटे से भी अजीब। बच्चे हामिद ने तो बूढ़े हामिद का पार्ट अदा किया था। बुढ़िया अमीना बच्ची बन गई। वो रोने लगी। दामन फैलाकर हामिद को दुआएँ देती जाती थी और आँखों से आँसू गिराती जाती थी। हामिद इसका राज क्या समझता?
अरे मेरे बच्चे ने कितना जब्त किया। मेरा लाल मेले से मेरे लिए चिमटा लेकर आया। आए तेरे कुर्बान जाऊं। ए अल्लाह, इस बच्चे को खुशियां नसीब करे। मेरा बच्चा, इसने मेले में भी मुझे याद रखा। आज तो मैं इसी चिमटे से रोटी बनाकर इसे खिलाऊंगी। मेरा लाल, खुदा तुझे खुश रखे, तुझे खुशियां दे। हाय मेरे बच्चे, तेरे सदक़े जाऊं, कुर्बान जाऊं। सफ़ा नंबर उनहत्तर।
मानी याद कीजिए।
Eidgaah,
वो जगह जहाँ ईद और बकरीद की नमाज पढ़ी जाती है।
ज़र्क बर्क,
चमकदार, भड़कीले।
पोशाक,
कपड़े, लिबास।
मुनज़्ज़म,
तरतीब और सलीके के साथ।
अमल, बेसाख्ता,
काम। बिला झिझक, अचानक।
खारिज होना,
निकल जाना।
फैयाज़ तबा,
जिसकी तबीयत में सखाफत हो, जिसे दूसरों को फैज़ पहुंचाने की आदत हो।
कुमक,
मदद।
वार,
हमला।
हश्र,
अंजाम।
घूरा,
कूड़ा करकट डालने की जगह।
मुंतशिर करना,
बिखेरना।
नाकाबिल इजहार,
जो जाहिर करने के काबिल ना हो।
इल्तिजा,
दरखास्त।
नफ्स कुशी,
अपनी ख्वाहिशों को मारना।
जासूजी,
जी जलाना, दिल मारना।
दस्त पनाह।
चिमटा।
सफ़ा नंबर सत्तर। सोचिए और बताइए।
एक, हामिद की उम्र क्या थी?
दो, ईद के दिन हामिद की दादी क्यों रो रही थीं?
तीन, महमूद, मोहसिन, नूरे और समी ने कौन कौन से खिलौने खरीदे?
चार, हामिद ने दस्त पनाह क्यों खरीदा?
पाँच, हामिद के दोस्त दस्त पनाह से क्यों मुतासिर हुए?
छः, दोस्तों के खिलौनों का क्या अंजाम हुआ?
सात, दादी का गुस्सा शफकत में क्यों बदल गया?
सफ़ा नंबर इकहत्तर। खाली जगह को सही लफ्ज से भरिए।
एक, रमजान के पूरे खाली जगह रोजों के बाद ईद आई है।
दो, उनकी जेबों में तो खाली जगह रखा हुआ है।
तीन, उन्हीं दो चार पैसों में दुनिया की सारी खाली जगह लाएंगे।
चार, अमीना को डर था कि उस खाली जगह में हामिद कहीं खो ना जाए।
पांच, नमाज में किसी का रुतबा या खाली जगह नहीं देखा जाता।
छः, कितनी बाकायदा खाली जगह जमात है।
सात, ग्यारह बजे सारे गांव में खाली जगह हो गई।
आठ, उसका दस्त पनाह खाली जगह है।
लिखिए।
आप ईद का दिन कैसे गुजारते हैं?
आप ईदी किस तरह खर्च करते हैं?
गौर करने की बात।
मुंशी प्रेमचंद की ये कहानी गाँव की एक सीधी सादी गरीब औरत अमीना और उसके यतीम पोते हामिद के ईसार मोहब्बत की कहानी है। दादी अपने पोते के लिए ईसार करती है और पोता दादी की मोहब्बत में अपने नन्हे से दिल की ख्वाहिशों को दबाकर दादी के लिए चिमटा खरीद लाता है।
सबसे ज़्यादा खुश है हामिद। वो चार साल का गरीब सूरत बच्चा है।
रास्ते में महमूद को भूख लगी। उसके बाप ने केले खाने को दिए।
हामिद अंदर जाकर दादी से कहता है, तुम डरना नहीं अम्मा, मैं गाँव वालों का साथ ना छोड़ूँगा। सफ़ा नंबर बहत्तर।
पहले जुमले में हामिद इस्म है और लफ्ज वो जो हामिद के लिए इस्तेमाल हुआ है, ज़मीर है।
दूसरे जुमले में महमूद के लिए ज़मीर उस का इस्तेमाल हुआ है।
तीसरे जुमले में हामिद के लिए मैं का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है जो ज़मीर है और दादी के लिए ज़मीर तुम इस्तेमाल हुआ है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का ग्यारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक बारह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.